Hi guys, welcome back to your health. Friends, आज मैं आपके लिए एक ऐसा टॉपिक लाई हूँ जो हम लड़कियों के लिए जानना बहुत ज़रूरी है। इंटरनेट पे मेंस्ट्रुअल कप के बारे में बहुत सारे लोग बहुत कुछ बता रहे हैं, तो मेरे कुछ व्यूअर्स ने मुझे रिक्वेस्ट किया है इस वीडियो को बनाने के लिए, इसलिए आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ वो सब कुछ जो मेंस्ट्रुअल कप को लेकर आपके मन में चल रहा है। फ्रेंड्स, मैं भी पहले आप ही की तरह सोचती थी कि पता नहीं क्या और कैसा है ये मेंस्ट्रुअल कप, पैड से ठीक रहेगा मेरे लिए, बट 2 महीने तक मैंने खुद इसे यूज किया है और इसीलिए आज मैं आपको इसके बारे में वो सब कुछ बताऊंगी जो आप जानना चाहते हैं कि किस तरह से इसे यूज करना है। साथ ही में मैं आपको मेंस्ट्रुअल कप्स यूज करने के कुछ टिप्स भी दूंगी और पैड्स को छोड़कर मेंस्ट्रुअल कप्स को क्यों यूज करें इस बारे में एडवांटेजेस भी दूंगी। तो फिर चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आज मैं आपको दिखाऊंगी everteen की मेंस्ट्रुअल कप और पिछले 2 महीने से मैं इसे ही यूज कर रही हूँ। ये मेडिकल ग्रेड सिलिकॉन से बना है, बहुत ही सॉफ्ट, इजी और यूज करने में 100% सेफ है। अब फ्रेंड्स, आप शायद ये सोच रहे हैं कि हमारे लिए पैड्स ही सही है, तो पहले मैं आपको इसे यूज करने के कुछ एडवांटेजेस के बारे में बता रही हूँ। पहली बात तो ये पैड्स या टैम्पोन से ज्यादा ब्लड होल्ड करता है, लगभग 28 ग्राम, जो आपके हेवी फ्लोस के दिनों में भी लीकेज नहीं होने देगा और आप ट्रैवल भी आराम से कर पाएंगे। दूसरी बात, ये बजट फ्रेंडली है। फ्रेंड्स, everteen menstrual cup की प्राइस है 455 रुपीज, यानी कि सिर्फ 455 रुपीज में आप कम से कम 10 साल तक इसे यूज कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, ये रीयूजेबल है। 10 साल तो बाद की बात है, अगर आप एक साल भी इसे यूज करेंगे ना तो भी सोचिए आपके कितने पैसे बच जाएंगे। फ्रेंड्स, मेंस्ट्रुअल कप्स को पैड्स की तरह बार बार चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ती, इसी वजह से हेवी फ्लोस के डेज में भी आप रात में इसे लगा के आराम से पूरी रात सो सकते हैं और लीकेज का टेंशन भी नहीं रहेगा। पीरियड्स में मेंस्ट्रुअल ऑर्डर की वजह से एम्बैरेसिंग फील होता है क्योंकि पैड यूज करने से फ्लूइड हवा के साथ एक्सपोज हो जाता है और स्मेल करता है, पर इसे यूज करने से ये प्रॉब्लम भी नहीं रहेगी। फ्रेंड्स, फिफ्थ एडवांटेज है चाइल्ड बर्थ के बाद बहुत ज़्यादा ब्लड फ्लो के कारण सभी परेशान रहते हैं, तो इस टाइम पैड्स के बदले मेंस्ट्रुअल कप बेस्ट है। उन दिनों में इसमें आप कम से कम 6 घंटे तक आराम से रह सकते हो। तो गाइज, ये तो गई एडवांटेजेस की बातें। अब मैं आपको बताऊंगी इसे यूज किस तरह से करना है। सबसे पहली बात ये है कि इसे इंसर्ट आप कैसे करेंगे। अगर आप टैम्पोन यूज कर चुके हैं तो इसे यूज करना आपके लिए इजी ही होगा, पर जो लोग पैड्स यूज करते हैं उनके लिए इसे यूज करना थोड़ा अनकंफर्टेबल लग सकता है। बट आप इसे एक बार अगर यूज कर लेंगे तो दोबारा पैड्स यूज करना आपके लिए झंझट ही लगेगा।
तो इसे ओपन करने के बाद इस तरह सी सुंदर सी एक पोटली के अंदर है हमारा ये मेंस्ट्रुअल कप। इसमें ये इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं कि किस तरह से आपको इसे यूज करना है, लगाना है, सारी चीजें बहुत अच्छी तरह से इसमें दिए गए हैं। तो ये है हमारा मेंस्ट्रुअल कप। इसे यूज करने से पहले आपको अपने हाथों को अच्छे से वॉश कर लेना होगा ताकि हाथों में कोई भी जर्म ना रहे। और फिर आपको करेक्ट स्क्वाट पोजीशन में बैठ जाना है। उसके बाद आपको इस कप को लेकर इस तरह से फोल्ड कर लेना है ताकि ये हाफ हो जाए। आप इस तरह से भी इसे फोल्ड कर सकते हैं, इससे ये कप आसानी से अंदर जा पाएगा और आपको कुछ प्रॉब्लम भी नहीं होगी क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट है। अंदर जाते ही ये फट से ओपन हो जाएगा और एक पॉप जैसा हल्का सा आवाज आप फील कर पाएंगे। अब आपको इसे हल्का सा इस तरह से पुश करना है जिससे ये अंदर जाकर अच्छे से सेट हो जाए। फ्रेंड्स, आपको लग रहा होगा कि इसे लगाना बहुत प्रॉब्लमेटिक है, पर जब आप इसे यूज करेंगे तब आप समझेंगे कि ये कितना आसान है। पीरियड्स के दिनों में मेंस्ट्रुअल कप यूज करने से आप एक्सरसाइज, योगा, डांसिंग, स्विमिंग ये सभी कर पाएंगे। 6 से 12 घंटे बाद आपको इसे बाहर निकालना है। तो इसे बाहर निकालने के लिए अगेन आपको अपने हाथों को अच्छे से वॉश कर लेना है और स्क्वाट पोजीशन में बैठ जाना है। अब जो ये बाहर का ये साइड है इसे आपको धीरे धीरे इस तरह से पुल डाउन करना है और आप देख पाएंगे कि ये बाहर निकल रहा है और इस तरह से वो बाहर निकल जाएगा। और फिर आप ब्लड को टॉयलेट में फ्लश कर दीजिए और उसके बाद आप इसे वापस से वॉश करके यूज कर सकते हैं। तो अब मैं इसे यूज करने के कुछ टिप्स दूंगी। टिप नंबर 1, फर्स्ट यूज से पहले और हर बार पीरियड के बाद मेंस्ट्रुअल कप को अच्छे से वॉश करके स्टेरिलाइज कर लेना है। मैं इसे इंटीमेट वॉश से साफ करती हूँ और फिर एक पैन में 10 मिनट तक स्टेरिलाइज करती हूँ। इससे ये पूरा क्लीन हो जाएगा और जर्म्स या बैक्टीरिया अगर होंगे भी तो वो सारे खत्म हो जाएंगे। Tip number 2, choose the right size. Friends, इसका आपको राइट साइज चूज करना है एज वाइज। टीनेजर्स के लिए अलग साइज, इस तरह बहुत सारे डिफरेंट साइज का मेंस्ट्रुअल कप आता है, तो इसीलिए इसको यूज करने से पहले आप गूगल जरूर कर लीजिएगा। इससे आप समझ पाएंगे कि कौन सा कप आपके लिए सही होगा। तो फ्रेंड्स, मैंने मेंस्ट्रुअल कप के बारे में इस वीडियो में वो सभी जानकारी देने की कोशिश की है। होप आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल हो। अगर आप everteen का ये मेंस्ट्रुअल कप खरीदना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसकी परचेज लिंक दे दूंगी, आप वहां से इसे खरीद सकते हो। मेंस्ट्रुअल कप को लेकर अगर अब भी आपके मन में कुछ सवाल है तो नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हैं।
इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे अगले और भी अच्छे अच्छे वीडियोस के बारे में आपको अपडेट मिले। So subscribe my channel, like my videos and stay healthy.